और इस सवते की टिप हमें लिख भेजी है अंजु दिनकर जीने फरीदबाद से यह कहती हैं कि जब भी आप गोबी की सबजी बनाते हैं तो उसके अंदर उसका कलर और उसका टेस्ट और निखारने के लिए थोड़ा सा नीमू का छिलका अगर आप छील के उसे ग्रेट करके अगर दाल दें तो वह और निखर के आता है दिखाते हैं आपको कैसे हमारे पास यहां पर एक कड़ाई है और हमने यहां पर एक मसाला तयार कर रखा जो प्याज और टमाटर का मसाला हम किसी भी करी के लिए बनाते हैं इसको हम अच्छी तरा गरम कर लेते हैं यह टिप ब्लांच के या बिना स्टीम किये आप किसी भी चीज में आड़ करें अगर आप कच्छी को भी आड़ कर रहें तभी इस टिप का असली महत्व होगा ते रिजे मसाला गरम हो चुका है अब इसमें डाल देते हैं गोबी और इसके अंदर आप हम डाल देते हैं ये नीमू का चिलका जिसको लेमन राइंड कहते हैं लेमन जेस्ट कहते हैं इसको हम डाल देते हैं इतने मिक्शर में करीब आदा चमच और ये इसको थोड़ी सी एसिडिटी देगा क्योंकि नॉर्मली जब भी आप गोबी को ब्लांच करते हैं या स्टीम करते हैं पोच करते हैं तो उसके अंदर विनेगर डाल देते हैं थोड़ा सा क्योंकि वो उसे थोड़ा सा एसिड देता है इसलिए हम यहां पर वैसा ऐसे यूज ना करके नीमू का जैस्ट यूज कर रहे हैं I hope कि ये टिप भी आपकी हमेशा के तरह बह